विश्वास है कि इनके आने से कॉंग्रेस को और मजबूती मिलेगी, जो सेक्यूलर फोर्सेज हैं उनको मजबूती मिलेगी और पंजाब में निश्चित तोर पे हमारा प्रदर्शन और भी बहतर होगा। मैं एक बार फिर पंजाब कॉंग्रेस कमीटी की तरफ से भी स्वागत करती हूँ और उमीद करती हूँ कि सिद्दू जी के आने से कॉंग्रेस को और बल मिलेगा पंजाब में भी और जैसा माकन जी ने कहा इनके अनुभव का लाव हमें पूरे हिंदूस्तान में मिलेगा और सिद्दू जी से निवेधन करती हूँ कि वह आपके सामने आए मंचपे आसीन महानुभाफ उन सबका धन्यवाद करता हूँ आप सबका खेर मगदम धन्यवाद करता हूँ कि आप यहां आए दोस्तो आप बॉन कॉंगरिस्में आप बॉन कॉंगरिस्में मेरा अस्तित्व पैदाशी कॉंगरिसी है I've just come back to my roots मैं अपनी जड़ से वापिस जोड़ गया हूँ मेरे पिता सरदार भगवन सिंग सिदू कीर्थी गदर पार्टी में तेजा सिंग स्वतंतर के साथ कॉंगरिस में शुरुआत की 40 साल कॉंगरिस की सेवा की MLA बने MLC बने कीर्थी गदर पार्टी में गदरी बनके उन्होंने Freedom Struggle में पूरी तरह से Participate किया Lahore में लाल किला अखबार निकालते हुए वो पकड़े गए He was sentenced to death by the British ordered to be shot by the firing squad जेल में दो महीने तसीय जेलने के बाद जब साथ दिन रह गए थे King's Amnesty हुई और उसमें मेरे पिता को साथ परचिया डाली थी छोड़ दिया गया वापस आके MLA, MLC, Congress Party की तरफ से Advocate General of Punjab बने मेरी एक घर वापसी है मैं वापस घर आ गया बागी कुछ लोग टिपणिया कसते हैं असर नहीं है दुनिया में सबसे बड़ा रोग मेरे बारे में क्या कहेंगे लोग असर नहीं है कहते हैं सुधू पाटी को मा कहता था कि ये बड़ा जबरदस जुलन्त कोई परधान जब बोलता है बड़ी जिम्मेवारी से बोलता है मा बोलता था लेकिन माता तो कह कही भी थी जो वनवास भेजती थी अपनी जड़ से दूर करती थी घर से बाहर भेजती थी ठीक नहीं थी वो वनवास भेजती थी और माता कौशलिया वापिस बुलाके बिश्वास का सद्दा भेज दी तो ये तो आप तेह कर लो कि कै कई कौन है और माता कौशलया कौन है दूसरी बात सारा जग वाकिफ है, पंजाब वाकिफ है कि मन्थरा का रोल किस ने निभाया पंजाब में कौन उक्साता था कौन साज़शें करता था और कौन सिद्धू को वहाँ देखके असरक्षित महसूस करता था वो मन्थरा कौन है यह जो पबलिक है यह सब जानती है, सिद्धू नहीं कहता राजेश खन्ना कह गए बहुत पुरान है वो भी कांग्रसी थे, खटैक तो यह मुद्धा तो खटम हुआ अब जो जो जोलंद स्वाल है वो यह है कि क्या यह सिद्धू का निजी युद्ध है क्या यह निजी लड़ाई है बिलकुल नहीं बिलकुल नहीं यह नवजोब सिंग सिद्धू की निजी लड़ाई नहीं है यह पंजाब के अस्तित्व की लड़ाई है पंजाब की गहरत की लड़ाई है पंजाब के स्वाबिमान की लड़ाई है अलग जगाने आया है सिद्धू एक जरिया चाहिए था एक मध्यम चाहिए था मिल गया कॉंग्रेस पार्टी मिल गया अलग भी जगाऊंगा और लोगों को ये एहसास भी दिलाऊंगा कि कहां गया वो पंजाब जो जाना जाता था ग्रीन रेवल्यूशन के लिए आज वो चिट्टे की वज़े से जाना जाता है नाम ही खोदोगे तो किधर जाओगे और पहचान खोदोगे से तू तो बिखर जाओगे पंजाब हमारा गौरव है अनदाता को बिखारी बना के खड़ा कर दिया साख धूल में मिला दी क्या इसके लिए लड़ना नहीं होगा क्या किसी को हला हल विश्पीना नहीं होगा क्या हर आदमी अपने बारे में ही सोचता रहेगा मैंनों भाईो आज पंजाब में पच्पन परसंट लोग 18 साल और 49 साल के बीच में हैं यानि युवा एक करोड़ पांच लाख एक करोड़ संतानवे में से एक करोड़ पांच लाख लोग युवा है युवा क्या दिशा दे रहे हैं हम उने बीज बोदो फूल खिल के चमन को बहार देंगे और दिशा दे दो ये नौजवान मिलके परंजाब को सवार देंगे इन्हें दिशा देनी होगी इन्हें उठाना होगा इन्हें जगाना होगा इन्हें आत्म विश्वास देना होगा Drugs is a reality in Punjab You cannot have that ostrich mentality Bury your head deep in a pit and think it does not exist It does exist बीजनास कर रही है हमारी कौम का जिस कौम ने अपनी जवानी को संभाला विजई हुई यशुस्वी हुई उसकी कीर्थी कभी नष्ट नहीं हुई और जिस कौम ने अपनी जवानी को मिट्टी में रोल दिया उसका अस्तित्व मिट्ट नहीं मिट सकती गुर्गोविन सिंग पाथषा की ये कौम नहीं मिट सकती ओ ऐसे रोल मॉडल जो हमारे सामने है शहीद आजम भगत सिंग कोई उठेगा परित्रा नाम सादू नाम विनाशाचाई दुश्कृताम धर्न संस्थार्पनार थाए संभवानी युगे युगे जिन लोगों को भगवान भूल गया है जिन लोगों ने जल्म की अती कर दी दबा के लूटा जिसने विरोध किया उसे दबा के कुटा उन लोगों के इंसाफ का समय आ गया है भाई इंसाफ होगा आवाज खलक नगाड़ा ए खुदा जनता की आवाज में परमात्मा की आवाज है दर्बारे वतन में जब एक दिन सब जाने वाले जाएंगे कुछ अपनी कजा को पहुँचेंगे कजा मौत कुछ अपनी कजा को पहुँचेंगे कुछ अपनी सजा को पाएंगे आए खाक नशीनों उठ बैठो अब वक्त कहां आन पहुचा है जब बादल के तक्त गिराए जाएंगे और ताज उचाले जाएंगे भाग बाबा बादल भाग कुर्सी खाली कर पंजाब की जनता आती है आती है यह प्रन है नव जोट सिंग से दूगा अब ही तो सर पाटी शुरू ही है ट्रेलर शुरू है तो आप क्यों हो कर रहे हो आपने ले ना तोड़ो मेरी गुरु देव मैं हरान हूं कि कोई नहीं बोला कि ड्रग्स इस रियालिटी मुझे यह बताईए कि यह चिट्टा राजस्थान में क्यों नहीं बिखता यह चिट्टा गुजरात में क्यों नहीं बिखता भाई जी एंड के में क्यों नहीं बिखता बॉर्डर है इरान के साथ इरान में क्यों नहीं बिखता यह क्यों बिखता है सरफ पंजाब में क्योंकि पंजाब में पॉलिटिशन पुलीस जो कुटपुतली बना दी गई है और ड्रग पेडलर इनका नेकसस है इनका नेकसस है कोई माने या ना माने सच कह गए हैं लोग दिवाने सत्य यही है और मैं आज सत्य बोलने आया हूँ अलग जगाने आया हूँ योध्धा वही जो जूझे रण के अंदर पीठ नहीं दिखाएं योध्धा वही जो जूझे रण के अंदर मित्र वही जो समय पे काम आए योगी यती मानव की मती सत्य के मार्क पे चलके ही परमपत पाए और सत्य यह है कि इन्होंने पंजाब जो के धाल थी इस मुल्क की इन्होंने धाल खोकली कर दी है जो धाल बनके खड़े होते थे जो फोज में जाया करते थे जो सुडॉल तगड़े मूँ पे नूर था जिनके उनके पैंसिलों जैसे शरीर है